Hello friends, welcome to Shri education. So friends, आज है अट्ठाईस अक्टूबर, तो अट्ठाईस अक्टूबर के आपके जितने भी important current affairs होंगे वो सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि लास्ट टाइम जब हमने current affairs पढ़े थे तब लास्ट में आपको एक टेस्ट दिया गया था, तो सबसे पहले वो टेस्ट डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे आज के current affairs. ठीक है, तो कल आपको जो टेस्ट दिया गया था वो था कि हाल ही में U I D A I के नए सी ई ओ कौन बने हैं। तो U I D A I के जो नए सी ई ओ बने हैं उनका नाम है पंकज कुमार, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही था। पंकज कुमार को हाल ही में U I D A I का सी ई ओ बनाया गया और काफी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया था। प्लस आपको U I D A I की फुल फॉर्म बतानी थी यहाँ पर, तो इसकी फुल फॉर्म है unique identification authority of India. ठीक है, unique identification authority of India, full form याद रखनी है आपको। और अब हम स्टार्ट करेंगे आज के current affairs. उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोगों को इसका पी डी एफ चाहिए तो उसके लिए आप हमारे टेलीग्राम पर जाकर इसका पी डी एफ ले सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है ना वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, उस लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम एप्लीकेशन पर जाकर आप उसका पी डी एफ ले सकते हैं। और अगर आपके पास टेलीग्राम एप्लीकेशन है तो उस पर आप at the rate Shri education लिखकर सर्च करेंगे तब भी हमारा चैनल आ जाएगा और वहां से आपको इसका पी डी एफ मिल जाएगा। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. तो आज का सबसे पहला जो क्वेश्चन है आपका इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि हाल ही में किसे जम्मू कश्मीर का लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आप लोगों को पढ़ाया गया था कि जम्मू कश्मीर से आर्टिकल तीन सौ सेवेंटी हटा लिया गया है और उसके बाद क्या हुआ है कि जम्मू कश्मीर को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जम्मू एंड कश्मीर और दूसरा है लद्दाख। ठीक है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। और उसके बाद जम्मू कश्मीर के हाल ही में लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया है जिनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, ए ऑप्शन आपका सही है, गिरीश चंद्र मुर्मू को हाल ही में जम्मू एंड कश्मीर का लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया है। और उसके बाद जैसे मैंने कहा कि जम्मू कश्मीर को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया था, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। और उसके बाद आपको ये भी याद रखना है कि लद्दाख का लेफ्टिनेंट गवर्नर किसे बनाया गया। तो लद्दाख के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर बने हैं उनका नाम है राधा कृष्ण माथुर, जो सी ऑप्शन आपका सी। तो ये दो नाम आपको याद रखने हैं, गिरीश चंद्र मुर्मू और राधा कृष्ण माथुर का। अब आप लोग जानते ही हैं कि जब जम्मू कश्मीर था, जब उसकी डिवाइडेशन नहीं हुई थी, उससे पहले जम्मू कश्मीर के जो गवर्नर थे उनका नाम था सत्यपाल मलिक। ठीक है, आप लोगों को बहुत बार बताया गया था सत्यपाल मलिक। पर अब जो सत्यपाल मलिक है ना, इन्हें गोवा का गवर्नर बना दिया गया है। सत्यपाल मलिक अब गोवा के गवर्नर बन चुके हैं और जो गिरीश चंद्र मुर्मू है ये जम्मू एंड कश्मीर के नए लेफ्टिनेंट गवर्नर बने हैं। और लद्दाख के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर बने उनका नाम है राधा कृष्ण माथुर। ये तीन नाम आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
यहाँ पर आपको दो लोगों के बारे में इंपॉर्टेंट याद रखना होगा। गिरीश चंद्र मुर्मू, देखिए जो गिरीश चंद्र मुर्मू है ना, ये प्रेजेंट में वित्त मंत्रालय में सचिव है, और जो राधा कृष्ण माथुर है ये नाइनटीन सेवेंटी सेवन बैच के त्रिपुरा कैंडिडेट के आई ए एस ऑफिसर हैं। ये आपको याद रखना होगा यहाँ पर। अब जैसे कि मैंने बताया कि जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर बने गिरीश चंद्र मुर्मू, तो जम्मू कश्मीर के बारे में आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर है जम्मू कश्मीर, इसकी कैपिटल है श्रीनगर, और गवर्नर अभी मैंने बताया लेफ्टिनेंट गवर्नर बने गिरीश चंद्र मुर्मू। और जम्मू एंड कश्मीर के अंदर लोकसभा की सीटें छह, राज्यसभा की सीटें चार, विधानसभा की सीटें सत्तासी है। फोक डांस धूमल और कूट डांस है, और national park Dachigam national park है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड नोट करनी होगी। और आज का जो अगला important current affairs है आपका वो ये है कि हाल ही में किसे समोआ, समोआ एक देश है उसमें भारत का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया। तो समोआ में जो भारत के उच्चायुक्त नियुक्त हुए हैं उनका नाम है मुक्तेश कुमार परदेशी। बी ऑप्शन है, मुक्तेश कुमार परदेशी को हाल ही में समोआ में भारत का उच्चायुक्त बनाया गया है। यहाँ पर आपको मुक्तेश कुमार परदेशी के बारे में याद रखना कि जो मुक्तेश कुमार परदेशी है ना, ये प्रेजेंट में न्यूजीलैंड में भारत के राजदूत हैं, ठीक है। प्रेजेंट में ये न्यूजीलैंड में भारत के राजदूत हैं और इन्हें हाल ही में समोआ में भारत का उच्चायुक्त भी बनाया गया है, ठीक है। इनके बारे में आप लोग नोट कर लीजिए कि जो मुक्तेश कुमार परदेशी हैं ये I F S यानी कि इंडियन फॉरेन सर्विसेज ऑफिसर भी हैं, ठीक है। यहाँ पर समोआ देश के बारे में बताऊंगी आपको। तो यहाँ पर है समोआ, इसकी कैपिटल है एपिया, ठीक है। करेंसी याद रखनी होगी आपको, तो करेंसी है ताला। और प्राइम मिनिस्टर का नाम सबसे इंपॉर्टेंट, तो प्राइम मिनिस्टर है तुलेपा मेलिंगोई, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं समोआ से रिलेटेड, इंपॉर्टेंट है इस देश का नाम, पहली बार आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंधक निर्देशक किसे बनाया गया है? तो राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड के जो अध्यक्ष और प्रबंधक निर्देशक बने हैं यानी कि चेयरमैन और एम डी बने हैं, उनका नाम है विजेंद्र। बी ऑप्शन सही है आपका, विजेंद्र। आपको बता दूं कि ये भी I F I A S officer हैं और इन्हें हाल ही में राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड का अध्यक्ष और एम डी बनाया गया। आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये प्रेजेंट में क्या कर रहे हैं, तो ये प्रेजेंट में रक्षा उत्पाद विभाग के सचिव हैं, ठीक है। विजेंद्र प्रेजेंट में ये रक्षा उत्पाद विभाग के सचिव के रूप में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको याद रखनी है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, I T B P का स्थापना दिवस कब मनाया गया है? तो हाल ही में I T B P का जो स्थापना दिवस है ये चौबीस अक्टूबर को सेलिब्रेट किया गया, यानी कि बी ऑप्शन आपका सही है। और आपको बता दूं कि अट्ठावन स्थापना दिवस इसका मनाया गया है I T B P का। I T B P इसके बारे में आपको पता चाहिए कि इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो I T B P इसकी फुल फॉर्म है इंडिया तिब्बत बॉर्डर पुलिस, ठीक है, इंडिया तिब्बत बॉर्डर पुलिस। इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो I T B P इसकी स्थापना आपको मैंने अभी बताया चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में हुई थी, पर किसके द्वारा की गई थी? तो I T B P की स्थापना सी आर पी एफ के द्वारा की गई थी, यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के द्वारा I T B P की स्थापना की गई थी। आपको बता दूं कि जो ये I T B P है ना, इसका काम क्या होता है कि भारत और तिब्बत की सीमा पर, उसके बॉर्डर पर तैनात रहते हैं ये लोग, ठीक है, और बॉर्डर की सुरक्षा का कार्य होता है इनका। I T B P के बारे में बताती हूँ कि इसकी स्थापना मैंने बता ही दिया। हेडक्वार्टर अगर पूछा जाए तो इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, ठीक है। और डी जी का नाम सबसे इंपॉर्टेंट है, तो इसके डायरेक्टर जनरल है S S Deswal. S S Deswal का नाम याद रखना होगा आपको यहाँ पर। और देखिए चौबीस अक्टूबर को I T B P का स्थापना दिवस मनाया गया, ये मैंने आपको बता दिया। पर अक्टूबर के मंथ में और भी जो इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किए गए वो एक बार रिपीट कर देती हूँ। जैसे कि फर्स्ट अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस और अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया है। सेकेंड अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया गया और लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती भी मनाई गई थी। और फाइव अक्टूबर को वर्ल्ड टीचर डे सेलिब्रेट किया गया था और सेवन अक्टूबर को विश्व आवास दिवस मनाया गया था। और आठ अक्टूबर याद रखना होगा तो आठ अक्टूबर को Indian air force day celebrate किया गया था। नाइन अक्टूबर को world post office day celebrate किया गया था और इलेवन अक्टूबर को international day of girl child celebrate किया गया था। उसके बाद सिक्सटीन अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे सेलिब्रेट किया गया था। उसके बाद ट्वेंटी फाइव अक्टूबर ये आपको याद रखना होगा, इंपॉर्टेंट है, औषधि दिवस मनाया गया था ट्वेंटी फाइव अक्टूबर को। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किए गए अक्टूबर के मंथ में, जो कि आपको नोट करने हैं। और ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी इस क्वेश्चन से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य ने कन्या सुमंगला योजना शुरू की है? तो ये जो कन्या सुमंगला योजना है बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना है। ये योजना हाल ही में यू पी सरकार के द्वारा शुरू की गई है, यानी कि डी ऑप्शन आपका सही है। आपको बता दूं कि यू पी के जो चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ ने ये कन्या सुमंगला योजना शुरू की है।
आपको बता दूं कि इस योजना के तहत क्या होगा कि अगर उत्तर प्रदेश में कोई भी परिवार में अगर कोई कन्या जन्म लेती है तो उन्हें पंद्रह हजार रुपए दिए जाएंगे। अब ये जो पंद्रह हजार रुपए दिए जाएंगे ये सिर्फ जन्म के वक्त नहीं दिए जाएंगे, ये इंस्टॉलमेंट्स में दिए जाएंगे। और किस तरह दिए जाएंगे ये भी आपको बता दूं कि कन्या के जन्म के समय, ठीक है, दो हजार रुपये दिए जाएंगे और उसके बाद उसके एक साल के टीकाकरण के समय एक हजार रुपये दिया जाएगा। और अगर वो छठी कक्षा में उसको पढ़ाया जाता है तो परिवार को दो हजार रुपये दिया जाएगा और पांच नौवीं कक्षा के वक्त तीन हजार रुपये दिए जाएंगे और बारहवीं कक्षा के बाद उन्हें पांच हजार रुपये दिए जाएंगे। ठीक है, तो इस तरह से ये पंद्रह हजार रुपये दिए जाएंगे परिवार को। अब जैसे कि मैंने बताया आपको कि ये जो कन्या सुमंगला योजना है ये यू पी सरकार के द्वारा शुरू की गई है, तो यू पी के बारे में आपको नोट करना होगा। यहाँ पर उत्तर प्रदेश, इसकी कैपिटल है लखनऊ। चीफ मिनिस्टर अगर पूछा जाए तो चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ हैं और गवर्नर आनंदीबेन पटेल हैं। लोकसभा की सीटें आपको याद रखनी होगी अस्सी, राज्यसभा की सीटें इकतीस, विधानसभा की सीटें चार सौ तीन। बहुत बार आपको बताया गया है कि उत्तर प्रदेश ही ऐसा राज्य है जिसमें लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा की सीटें सबसे अधिक है। ठीक है, याद रखना होगा। और नेशनल पार्क अगर पूछा जाए तो national park Dudhwa national park है और फोक डांस रासलीला है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको याद रखनी है उत्तर प्रदेश से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में भारतीय पर्यटकों के लिए वीजा सुविधा जो है हटा दी गई है? तो हाल ही में उस देश का नाम है ब्राजील। बी ऑप्शन से ब्राजील ने क्या किया है कि भारत के जो टूरिस्ट ब्राजील में जाते हैं घूमने फिरने के लिए, उसमें पहले वीजा लगता था पर अब वीजे की जरूरत नहीं है, बिना वीजा के भी वहां पर जा सकते हैं ब्राजील में। और आपको बता दूं कि ब्राजील जो है उन्होंने सिर्फ भारत के लिए नहीं सगों चीन के जो पर्यटक हैं उनके लिए भी ये वीजा सुविधा हटा दी है। और ये घोषणा किसने की है? तो ब्राजील के जो राष्ट्रपति हैं उन्होंने चीन की यात्रा के दौरान ये घोषणा की है। आपको बता दूं कि दो हज़ार उन्नीस में ही दो हज़ार उन्नीस में ही जो ब्राजील सरकार है उन्होंने भारत और चीन के अलावा अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और जापान, इन सब देशों से भी वीजा सुविधा हटा ली है। यहाँ पर आपको ब्राजील के बारे में पता होना चाहिए। जैसे मैंने कहा कि ब्राजील के राष्ट्रपति ने ये घोषणा की तो इंपॉर्टेंट होगा राष्ट्रपति का नाम। तो यहाँ पर है ब्राजील, इसकी कैपिटल है ब्राजीलिया। करेंसी अगर पूछा जाए तो करेंसी है रियल और प्रेसिडेंट है जेयर बोल्सनारो। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं ब्राजील से रिलेटेड। आज का अगला क्वेश्चन है कि विदेश व्यापार मंत्रालय के जो महानिदेशक है वो किसे बनाए गए? तो विदेश व्यापार के जो महानिदेशक हैं वो बने हैं अमित यादव। सी ऑप्शन सही है। हाल ही में बहुत सारी नियुक्तियां की गई हैं जिसमें से विदेश व्यापार जो महानिदेशक हैं वो अमित यादव को बनाया गया है। अमित यादव आपको बता दूं कि ये नाइनटीन नाइंटी वन बैच के आई ए एस ऑफिसर हैं और ये प्रेजेंट में दूरसंचार विभाग के संयुक्त सचिव हैं, पर अब इन्हें विदेश व्यापार में महानिदेशक बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसने वन टच ए टी वी एम सुविधा शुरू की है? तो बी ऑप्शन सही है, भारतीय रेलवे ने हाल ही में ए टी वी एम सुविधा शुरू की है। सबसे पहले तो आपको ए टी वी एम की फुल फॉर्म पता चाहिए। तो ए टी वी एम की फुल फॉर्म है ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन। जैसे कि ए टी एम होता है ना, वैसे ही ये ए टी वी एम है। ए टी एम से क्या होता है कि आप लोग ऑटोमेटिक पैसे निकाल सकते हैं कार्ड डाल के, ऐसे ही ए टी वी एम है जिसमें आप लोग कार्ड के थ्रू पेमेंट करके टिकट ले सकते हैं, ठीक है। और ये जो ए टी वी एम मशीन है इसे तीन लैंग्वेज में जारी किया गया है और बयालीस रेलवे स्टेशन पर इस ए टी वी एम सुविधा को शुरू किया गया। यहाँ पर जैसे कि भारतीय रेलवे की बात चल रही है तो सबसे इंपॉर्टेंट होगा आपको हमारे रेल मंत्री का नाम याद रखना होगा। तो हमारे रेल मंत्री का नाम है पीयूष गोयल और यहाँ पर ए टी वी एम इसकी फुल फॉर्म याद रखनी होगी, automatic ticket vending machine. Next question है, निम्न में से किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो उनका नाम है हेमन बर्गोहिन। सी ऑप्शन सही है, हेमन बर्गोहिन को हाल ही में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। अब ये जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है ये किस कैटेगरी में दिया गया है? तो सदीन प्रतिदिन अचीवमेंट अवार्ड दो हज़ार उन्नीस के अंडर ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया हेमन बोर्गोहिन। अब आपको यहाँ पर हेमन बोर्गोहिन के बारे में याद रखना होगा कि जो हेमन बोर्गोहिन है ये लेखक हैं, ठीक है। और ये जो सदीन प्रतिदिन अचीवमेंट अवार्ड के अंदर लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जाता है ना, ये किसी फेमस लेखक या फिर किसी पब्लिशर को दिया जाता है। अब देखिए आपको याद रखना होगा कि ये जो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है ये इन्हें क्यों दिया जाता है, तो इनके बेहतरीन कार्यों के लिए इन्हें ये अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है। अगला important current affairs है आज का कि हाल ही में उड़ीसा सरकार ने निम्न में से किसके द्वारा एक सौ पैंसठ मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो उड़ीसा सरकार ने हाल ही में वर्ल्ड बैंक, सी ऑप्शन से वर्ल्ड बैंक के से एक सौ पैंसठ मिलियन अमेरिकी डॉलर के लोन समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अब ये लोन क्यों लिया जा रहा है? तो उड़ीसा में जो छोटे किसान हैं उनको कृषि सुविधा प्रदान करने के लिए और सिंचाई सुविधा को बेहतर करने के लिए किसानों के लिए ये लोन लिया गया है वर्ल्ड बैंक से, ठीक है। यहाँ पर आपको वर्ल्ड बैंक के बारे में याद रखना होगा। देखिए वर्ल्ड बैंक इसकी स्थापना अगर पूछी जाए तो नाइनटीन फोर्टी फाइव में हुई है और वर्ल्ड बैंक का जो हेडक्वार्टर है ये वाशिंगटन में है। और वर्ल्ड बैंक के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम इंपॉर्टेंट है, तो उनका नाम है डेविड मल्पस, ठीक है। यहाँ पर उड़ीसा के बारे में याद रखना होगा क्योंकि उड़ीसा सरकार ने वर्ल्ड बैंक के साथ ये समझौता किया है। तो देखिए यहाँ पर जो मार्क्ड एरिया है उड़ीसा है, इसकी कैपिटल है भुवनेश्वर। चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक है और गवर्नर प्रोफेसर गणेशी लाल है।
और उड़ीसा के अंदर लोकसभा की सीटें इक्कीस, राज्यसभा की सीटें दस, विधानसभा की सीटें एक सौ सैंतालीस हैं। फोक डांस घूमरा और छऊ है और national park Bhitarkanika national park. So ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो गई उड़ीसा से रिलेटेड, ये आपको नोट करना होगा क्योंकि गवर्नर्स के नाम चेंज हो गए हैं तो ये एग्जाम से पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनका नाम है इल्हाम तोहती। देखिए जो पिक्चर में दिखाई दे हैं ये है इल्हाम तोहती, इन्हें हाल ही में सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब ये सखारोव पुरस्कार इन्हें किसके द्वारा दिया गया और क्यों दिया गया? तो सखारोव पुरस्कार ये इन्हें यूरोपीय संसद के द्वारा प्रदान किया गया। यूरोपीय संसद के द्वारा इन्हें ये पुरस्कार क्यों दिया गया है? तो चीन में एक उइगुर समुदाय है, उइगुर समुदाय को रिप्रेजेंट करते हैं इल्हाम तोहती। इल्हाम तोहती ने उइगुर जो लोग हैं उनके हक के लिए कार्य किया है और चीनी लोगों के द्वारा जो उनसे भेदभाव किया जाता है उसके लिए भी उन्होंने बहुत सारे कदम उठाए हैं, इसीलिए इन्हें ये सखारोव पुरस्कार दिया गया है यूरोपीय संसद के द्वारा। ठीक है, ये यहाँ पर आपको इल्हाम तोहती का नाम याद रखना होगा क्योंकि इन्होंने उइगुर समुदाय के लिए बहुत सारे कार्य किए हैं, इसीलिए चीनी सरकार के द्वारा इन्हें कैद की सजा भी सुनाई गई थी। ठीक है, और आज का जो आखिरी क्वेश्चन है वो ये है आपका कि हाल ही में कौन सा जिला गुजरात गुजरात का पहला कैरोसिन मुक्त जिला बन गया है? तो जिले का नाम है गांधीनगर, डी ऑप्शन सी गांधीनगर आपको पता ही है गुजरात की कैपिटल है। तो गुजरात की जो कैपिटल है गांधीनगर, ये हाल ही में पहला कैरोसिन मुक्त जिला बना है गुजरात का। और इसके लिए क्या किया कि हमारे जो होम मिनिस्टर है अमित शाह, उन्होंने लगभग एक हजार लोगों को एल पी जी की सुविधा प्रदान की है एक हजार घरों में। और इसी के साथ साथ उज्ज्वला योजना के तहत एल पी जी गैस बांटे गए हैं गांधीनगर में। और इसी के साथ जो गुजरात है, गुजरात का जो कैपिटल है गांधीनगर, ये गुजरात का पहला कैरोसिन मुक्त जिला बना है। इंपॉर्टेंट है आपके लिए। गुजरात के बारे में आपको बता देती हूँ, यहाँ पर है गुजरात, इसकी कैपिटल है गांधीनगर, बता दिया मैंने आपको। चीफ मिनिस्टर विजय रूपानी है और गवर्नर आचार्य देवव्रत है। लोकसभा की सीट अगर पूछी जाए तो लोकसभा की सीट है छब्बीस, राज्यसभा की सीट ग्यारह, विधानसभा की सीट एक सौ बयासी है। फोक डांस गरबा और national park Gir national park है। ये आपको याद रखना होगा गुजरात के बारे में। और ये थे आपके आज के यानी कि अट्ठाईस अक्टूबर के current affairs. और जैसे कि स्टार्टिंग में कहा गया है आपको कि लास्ट में टेस्ट दिया जाएगा, तो आज का टेस्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हकलाहट जागरूकता दिवस कब मनाया गया, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और अक्टूबर के मंथ में जितने भी इंपॉर्टेंट डे सेलिब्रेट किए गए वो आपको एक बार रिपीट कर देने हैं, आज मैंने आपको बता ही दिए हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक जुड़े रहिए हमारे साथ। Thank you.